हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? और मैं विजय कुशवाहा और आप देख रहे हैं बजरंग बीज भंडार यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करेंगे शिमला मिर्च की एक वैरायटी के बारे में। उस वैरायटी का नाम स्प्रिक्स है। तो आज हम शिमला मिर्च की स्पिनिक्स वैरायटी के बारे में बात करेंगे कि इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं, इसकी बीज दर कितनी लगती है, इसकी प्राइस क्या है, इसकी पैदावार कितनी होती है और इसको हम किन किन राज्यों में लगा सकते हैं और इसको हम किस प्रकार की मिट्टियों में उगा सकते हैं। तो सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। तो जो भी लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे खेती संबंधित नई नई जानकारी आपको यहाँ से मिलती रहे। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि शिमला मिर्च की इस वैरायटी का नाम स्पिनिक्स है और ये ट्रॉपिका सीड्स कंपनी की ये वैरायटी है। ये एक हाइब्रिड वैरायटी है जिसको हम संकर वैरायटी या संकर किस्म भी बोलते हैं। इसकी कुछ विशेषताएं हैं। इसका जो पौधा है वो मजबूत होता है और अधिक शाखा वाला होता है और अधिक शाखाओं वाला होने के साथ साथ इसका पौधा काफ़ी फैलावदार होता है। इसकी पहली तुड़ाई रोपाई करने के लगभग 60 से पैंसठ दिन बाद शुरू हो जाती है और पहली तुड़ाई करने के बाद 7 से 8 दिन के अंतराल पर आप इसकी बार बार तुड़ाई कर सकते हैं। इसका जो फल है वो मध्यम बड़ा होता है और गोल होता है और चमकदार और वजनदार होता है और इसका फल चार खंडों में बटा हुआ होता है, चार ब्लॉकों में बटा हुआ होता है। इसके फल की लंबाई लगभग 10 से 11 सेंटीमीटर होती है और इसके फल की मोटाई लगभग 7 से 8 सेंटीमीटर होती है और इसके फल का औसतन वजन लगभग 180 से 200 ग्राम तक होता है। जैसा कि शिमला मिर्च की हम पहले नर्सरी तैयार करते हैं और नर्सरी तैयार करने के बाद इसको हम ट्रांसप्लांट करते हैं। तो जब हम इसकी नर्सरी तैयार करते हैं तो इसकी नर्सरी तैयार करने के बाद इसको जब हम खेत में ट्रांसप्लांट करते हैं तो इसकी लाइन से लाइन की दूरी कितनी होनी चाहिए और पौधे से पौधे की दूरी कितनी होनी चाहिए। तो इसको आप ट्रांसप्लांट करते हैं तो ट्रांसप्लांट करते समय इसको आप बेड पर ट्रांसप्लांट करते हैं। यदि आप इसको बेड पर ट्रांसप्लांट करते हैं तो इसकी लाइन से लाइन की दूरी लगभग दो से ढाई फीट होनी चाहिए और पौधे से पौधे की दूरी लगभग एक से डेढ़ फीट होनी चाहिए। इसकी जब भी हम बुवाई करते हैं तो इसकी बीज दर कितनी लगती है? इसकी एक एकड़ खेत की रोपाई के लिए लगभग 200 से 250 ग्राम बीज की आवश्यकता पड़ती है। इसकी पैदावार कितनी होती है? तो इसकी पैदावार एक एक्यूरेट इसकी पैदावार नहीं है, इसकी बार बार तुड़ाई होती है और इसकी एक सीजन में लगभग सात से आठ तुड़ाई हो जाती हैं और ये अधिक पैदावार देने वाली ये वैरायटी है।
इसकी कीमत क्या है? तो इसकी जो कीमत है, इसका एक पाउच 10 ग्राम आता है। इसके एक पाउच में 10 ग्राम बीज निकलता है और इसके एक पाउच की कीमत लगभग एक हज़ार रुपये से ग्यारह सौ रुपये के बीच में होती है और इसकी कीमत प्रतिवर्ष बढ़ती भी रहती है। तो इसकी जो कीमत है, इसकी एक 10 ग्राम के पाउच की कीमत एक हज़ार रुपये से ग्यारह सौ रुपये के बीच में होती है। इस वैरायटी को आप किन किन राज्यों में लगा सकते हैं? तो इस वैरायटी को आप भारत के सभी राज्यों में लगा सकते हैं, जैसे पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, कर्नाटक, तेलंगाना, असम, मणिपुर, मेघालय, झारखंड। तो आप इस वैरायटी को लगभग सभी राज्यों में लगा सकते हैं। और इस वैरायटी को आप किस प्रकार की मिट्टियों में लगा सकते हैं? इस वैरायटी को आप सभी प्रकार की मिट्टियों में भी उगा सकते हैं। विशेषकर इसके लिए दोमट और बली दोमट उत्तम मानी जाती है। तो ये शिमला मिर्च की स्पिनिक्स वैरायटी बहुत ही अच्छी है और ये अधिक पैदावार देने वाली ये वैरायटी है, तो आप इस वैरायटी को लगा सकते हैं। तो ये रही स्पिनिक्स वैरायटी। तो आप देखते रहिए बजरंग बीज भंडार यूट्यूब चैनल और हमारे नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय जवान जय किसान।